हूँ अपन यह काम नहीं होने देंगे। अब पेड़ यहाँ कह रहा है, अपन यह काम नहीं होने देंगे। अपन यानी कि हम लोग मिलके। अपन ये मुंबईया भाषा बच्चों, जैसे कि हमारे जो लेखक हैं वो मराठी के हैं और मराठी में इस भाषा का इस्तेमाल किया जाता है। अपन यानी कि हम सभी के लिए। जैसे यहाँ पर पेड़ है, खंबा है, लेटर बॉक्स है, कौआ है, ये लोग चार हो गए तो चारों को उसने एक साथ कहने के लिए तो बच्चों अब यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको कहा था कि खंबा और पेड़, ये लोग क्या कर रहे हैं, खंबा उसे देखना तो चाहता है लेकिन वो उसे देख नहीं पाता। और देख इसलिए नहीं पाता बच्चों क्योंकि अब खंबे को हम देख सकते हैं कि वो झुकेगा कैसे, वो झुक के देख नहीं पाता है। तो लेटर बॉक्स को पूछता है कि मतलब अ, अभी भी सो रही है क्या वो, बहुत प्यारी बच्ची है ना, लेकिन अभी भी सो रही है ना, तो मुझसे तो झुका भी नहीं जाता लाल ताऊ। वो लेटर बॉक्स को बार बार लाल ताऊ, क्योंकि लेटर बॉक्स लाल होता है ना, तो उसे लाल ताऊ बोलता है। और इसी प्रकार से वो देखता है तो सो तो लेटर बॉक्स कहता है हाँ हाँ खम्बे महाराज, अभी भी वो सो रही है। अब इतने में कौवा आता है, कौवा कहता है आकर, कौन उठा लाया किसे, बोलो अब। यानी कौवा आता है बोलता है कौन उठा लाया किसे, अब बोलो क्या बात है, बोलो, मतलब अपनी बात को रखो कि आप क्या कह रहे थे, क्यों जगाया था मुझे। तब पेड़ कहता है इसे, इस लड़की, छोटी लड़की को एक दुष्ट आदमी उठाकर ले आया है। यानी कि उसके पेड़ की ओट में जो बच्ची सोई है उस और लड़की की तरफ वो दिखाते हुए कहता है कि यही वो लड़की है जिसे वो कहो वो आदमी उठाकर ले आया है। ये देखो बच्ची, उस दुष्ट आदमी ने इस बच्ची को उठा के कहीं से लाया है। अब इतने में खंबा कहता है, अब खंबा कहता है कि वह जरा गया है खाने की तलाश में, भूख लगी थी उसे। यानी खंबा बता रहा है कि वो अभी कुछ खाने की तलाश में बाहर गया हुआ है। अब लेटर बॉक्स, लेटर बॉक्स कहता है थोड़ी ही देर में आ जाएगा नासपीटा, और और यह खिलौने सी बच्ची गला रूंध जाता है। मतलब इस खिलौने सी बच्ची यानी कि प्यार से, और उस बच्ची के लिए दया का भाव भी है लेटर बॉक्स के अंदर। और उसी नाते से बोलते बोलते उसका जो गला होता है वो थोड़ा सा रोने जैसा हो जाता है। और कहते हुए कहता है नहीं नहीं, ऐसी कल्पना भी नहीं की जा सकती, कौन जाने क्या होगा इस बच्ची का। अर्थात वो कहता है कि नहीं नहीं, मैं इसकी कल्पना भी नहीं करना चाहता कि न जाने अब इस बच्ची के साथ, इस छोटी सी बच्ची के साथ क्या होगा, कहाँ जाएगी ये बच्ची, किसकी है ये बच्ची। ये सारी बातें लेटर बॉक्स अपनी मनोदशा को व्यक्त कर रहा है। तब कौवा कहता है हाँ सच, आजकल कुछ दुष्ट लोग बच्चों को उठा ले जाते हैं। मैं तो घूमता रहता हूँ ना, ऐसा होते देखा है। अर्थात बच्चों, कौवा कहता है कि हाँ आजकल बहुत। अब खंबा खंबा कहता है भयंकर, बहुत भयंकर। और फिर इसके बाद बच्चों पेड़ जो है वो झुककर उस लड़की को देखता है, बच्ची बहुत प्यारी है, कौन जाने किसकी है। यानी पेड़ उसको देखकर बड़े दया के स्वभाव से, दया भाव से बोलता है कि बच्ची बहुत प्यारी है, न जाने किस बेचारे की, यानी किसकी होगी। अब लेटर बॉक्स मुड़ कर देखते हुए, अब लेटर बॉक्स क्या कहता है वो देखो बच्चों। <clears throat> मुड़ कर देखा, मुड़ कर देखने के बाद कहता है नास पीटे, नास पीटे ने सोई हुई को उठा लिया कहीं से, चील जैसे चूहा उठा लेती है वैसे। अर्थात बच्चों यहाँ पर लेटर बॉक्स गुस्से में है, उसे गुस्से में डांट रहा है नास पीटा। यानी नास पीटा जब हम गुस्से में आए दिन इस शब्द का इस्तेमाल हमारे <laughs> घर में होता है बच्चों, कुछ कुछ जगहों पे होता है। तो नास पीटा मतलब डांटना होता है, दुत्कारना होता है कि मतलब अकल नहीं है या ये गलत चीज़ नहीं करनी चाहिए थी, उस उस तर्ज पे इस शब्द का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है नास पीटा। अब नास पीटे ने सोई हुई लड़की को उठा लिया, बताओ जो सो रही थी अच्छे से उसको उठा लिया कहीं से, जैसे चील जैसे चूहा उठा लेती है वैसे, जैसे चील नहीं है, अब चील हवा में तैर रही होती है, लेकिन कहीं पर अगर चूहा देखती है तो तुरंत अपने मुंह में दबाकर उठा लेते है, चूहे को पता तक नहीं लगता। ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर इसने इस बच्ची को उठा लिया है। अब इसी पर खंबा कहता है, अब खंबा कह रहा है बच्चों कि मैं भी देखना चाहता हूँ उसे, पर मुझसे झुका ही नहीं जाता। लाल ताऊ अभी भी सो रही है क्या वह? अर्थात बच्चों अब खंबा, पेड़ और हमारे लेटर बॉक्स ये सब आपस में उस लड़की को देख रहे हैं, उसके बारे में सोच रहे हैं। तो अब खंबा उसे पूछता है, किससे? लेटर बॉक्स से, कि ये लड़की अभी भी क्या सो रही है और क्या नाम है कि वो, मैं तो झुक भी नहीं पा रहा हूँ इस नाते से। अब यहाँ पे बच्चों जो आदमी वहाँ भिखारी आया है वो अपनी बातों को रखेगा, क्योंकि हम जब स्टेज पर किसी किसी नाटक को देखते हैं तो नाटक में अंश अपने बारे में बताता है, जो अंश जिस किरदार को निभाने के लिए आया है, या तो कोई और उस बात को रखता है और या तो वो स्वयं अपनी बात को रखता है। तो यहाँ पर वो भिखारी अपनी बात को रखते हुए कह रहा है कि मैं बच्चों को उठाने वाला हूँ, यानी ये बच्चों को चोरी करता है, उन्हें उठाकर फिर कहीं पे बेच देता होगा, तो वो उठा के लाया है। अब दूसरा कोई काम तो मुझे आता नहीं।
तो थोड़ी देर पहले ही मैंने एक घर से इस लड़की को उठाया है और अब ये उठेगी भी नहीं, और उठेगी इसलिए नहीं क्योंकि मैंने इसे थोड़ी बेहोशी की दवा पिला दी है। अब बेहोशी की दवा मिलने की वजह से ये उठेगी नहीं और मुझे बड़ी ज़ोर से भूख लगी है। अब भूख लगी है तो इसके लिए मैं कहाँ जाऊँ, इतनी रात हो गई है, तो तब तक इसे यहीं लिटा देता हूँ। अब ये उठने वाली तो है नहीं और ये सड़क अब सुनसान है तो यहाँ कोई आएगा जाएगा नहीं, तो तब तक मैं जाके अपने खाने के लिए कुछ लेके आता हूँ। अब ये कहते हुए वो अब इस वक्त वो ये भी कहता है बच्चों कि यहाँ पर इतनी रात को किसी का आना जाना मुमकिन नहीं, मतलब निश्चिंत होकर उस बच्ची को वहाँ पर लिटाता है और फिर अपने खाने के तलाश के लिए जाएगा। अब आगे की आगे के पैराग्राफ में देखते हैं, ये हमारा थर्ड पैराग्राफ था बच्चों। अब यहाँ पे उसी थर्ड पैराग्राफ से थोड़ा सा आगे, यानी हम इसे फोर्थ पैराग्राफ ले सकते हैं। पेज नंबर फोर्टी सेवन पे बच्चों आइए। पेड़ की ओट से ओट में लड़की को डाल देता है, उस पर अपना कोट फैला देता है और इधर उधर जरा चौकस होकर देखता है, फिर एक एक कदम सावधानी से रखता हुआ निकल जाता है। अर्थात बच्चों, जो पेड़ वहाँ पे था, अब ये आप पेड़ देख सकते हो, पेड़ की ओट में कई का, काफ़ी बार हम देखते हैं बच्चों कि पेड़ में यहाँ पर, जैसे यहाँ पे देखो थोड़ी थोड़ी जगह दिख रही होगी आपको, ऐसे पेड़ों में और भी जगहें होती हैं, तो वो पेड़ का ओट होता है, पेड़ का ही हिस्सा होता है, उसी ओट में उस बच्ची को वो डाल देता है और जो उसने गंदी सी जैकेट पहनी थी उस जैकेट से उस लड़की को ढक देता है और फिर चारों तरफ देखता है और एक एक कदम फूक फूक के वो फिर रखता है और सावधानी से निकल जाता है वहाँ से, क्योंकि अब उससे वो निर्द्वंद हो गया है कि अब इतनी रात को सुनसान सड़क पे इस वक्त तो किसी का आना जाना मुमकिन नहीं। और दूसरे, अब वो खाने की तलाश में निकल रहा है और खाने की तलाश में निकलते हुए वो वहाँ से चला जाता है। अब इसके बाद आते हैं हमारे खम्बा। अब खम्बा कहता है, खम्बा किससे कह रहा है बच्चों? पेड़ से। पेड़ राजा, दाल में कुछ काला नजर आता है। यानी खम्बे ने पेड़ से कहा कि यहाँ दाल में कुछ काला, यानी कि लग रहा है कुछ कोई गड़बड़ बात हो रही है, यानी कि कोई गलत बात हो रही है। दाल में काले से अर्थ होता है बच्चों कि जब हमें आसपास कुछ घटनाएँ या संदिग्ध लगता है तो हम उसमें हमें ये तकरीबन ये पता लग जाता है कि यहाँ पे ज़रूर कुछ गड़बड़ है या कोई गलत चीज़ें हो रही हैं। तो उसी को यहाँ खम्बा पेड़ से कह रहा है कि लगता है यहाँ दाल में कुछ काला है। अब पेड़ कहता है, वह ज़रूर बहुत बुरा आदमी है कोई, और यह लड़की तो छोटी सी है। अर्थात पेड़ भी उस बात को जानता है और समझता और कहता है कि हाँ, यह आदमी बहुत बुरा आदमी इंसान लग रहा है हमको, और देखो वो लड़की भी कितनी छोटी सी है। अब आते हैं हमारे लेटर बॉक्स। लेटर बॉक्स कहता है, कि वह उसे कहीं से उठा कर लाया है, मैंने सुना है। अर्थात जब भिखारी जो बातें अपनी कर रहा था या को जो बातें वो बता रहा था, बड़बड़ा रहा था, उन बातों को लेटर बॉक्स ने सुना था और उसने ये कहा है कि हाँ मैंने सुना कि वो उसको कहीं से उठा के लेके आया है। अब इतने में ही पेड़ बोलता है तुरंत कौवे को जगाते हुए, ए ए कौवे जागना जागना, ए कौवे जागना। इस हिसाब से पेड़ किसको जगा रहा है? उस कौवे को जगा रहा है बच्चों, जिसने वो सो रहा था ना अच्छी नींद में, जब लेटर बॉक्स किसी दोहे के छंद को गुनगुनाते हुए आया था। कौवा पेड़ पर ही ना सोया हुआ है। देखो जब लेटर बॉक्स गुनगुनाते हुए आता है, गाते हुए आता है, तो उस दौरान वो सो रहा होता है, तब वो कहता है कि हाँ यहाँ वो सोया हुआ, उसे जगाते हैं। तो कौन जगा रहा है उसे? पेड़ जगा रहा है। ए कौवे उठना, ए कौवे उठना। जब पेड़ पे कोई हो रहा है तो उसे जगाने के लिए वो इस शब्दों का इस्तेमाल यहाँ किया जा रहा है। अब फिर कौवा, कौवा जब उठता है तो बोलता है अरे दिन हो गया क्या? मतलब जब उसे जगाया जा रहा है तो वो कह रहा है कि क्या हुआ, दिन हो गया क्या, ऐसा पूछ रहा है। तब पेड़ कहता है, अरे पेड़ कहता है नहीं दिन नहीं हुआ है, दिन नहीं हुआ, पर एक दुष्ट आदमी एक छोटी सी लड़की को कहीं से उठाकर ले आया है। चुप, वो आदमी इस वक्त यहाँ नहीं है, वो लड़की उठ जाएगी तो चिल्लाएगी। अर्थात यहाँ पे पेड़ कह रहा है कि नहीं दिन नहीं हुआ है, लेकिन एक दुष्ट यानी कि एक व्यक्ति जो दुष्ट है यानी कि बदमाश है, वो एक छोटी सी लड़की को कहीं से उठा कर लेकर आया है और उठा के लाने के लेके आया है। चुप, आवाज़ नहीं करना। वो आदमी इस वक्त यहाँ नहीं है, मतलब जो उस लड़की को उठा के लेके आया था वो अभी यहाँ नहीं है, चुप। मतलब कौवे को शांत भी कर रहा है और उस बात को बता भी रहा है, नहीं तो वो लड़की उठ जाएगी तो चिल्लाएगी। अर्थात तुम कुछ ज़्यादा शोर मत करो, तुम अगर चिल्लाओगे तो लड़की जाग जाएगी और चिल्लाने लगेगी, क्योंकि वो लड़की को इसी पेड़ की ओट में सुला के गया है ना, कोट से ढक के। अब इसके बाद कौवा आलस के साथ, आलस से उठते हुए क्या हुआ, आँखों पर एक चुल्लू पानी डालता है और पानी डालकर अभी आया और चला जाता है। ठीक है, अब हम आएंगे बच्चों पेज नंबर फोर्टी एट पे। अब फोर्टी एट पे हमारे खंबे महाराज कुछ कह रहे हैं। भयंकर, बहुत ही भयंकर, यानी यहाँ पर ये एकदम उत्तेजित हो चुके हैं खंबे महाराज, और खंबा खूब उत्तेजित होकर कहता है भयंकर, बहुत डरावना, बहुत डरावनी बात है। खाली इतना कह के तब पेड़ झुक कर लड़की को देखकर, यानी पेड़ क्या करता है, वो झुक कर लड़की को देखता है कि।
अब ये कह रहा है कि अगर पता चलता है तो चलने दो, वो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अर्थात मेरी तरह या दिन रात बैठकर दिखाए तब पता चले। हम्म अब लेटर बॉक्स के मन की बात सामने आ रही है। परसों वह पोस्ट में मेरे पेट में से कितनी, पेट में से चिट्ठियाँ, बच्चों पेज पृष्ठ को जो आप पलट लीजिएगा, फोर्टी फाइव से हम फोर्टी सिक्स पे आ जाएँगे। निकाल रहा था तो मुझे इतनी लंबी जमाई आई कि रोके ना रुकी और जमाई लेता हुआ। जमाई कैसे लेते हैं? हाँ। ऐसे होता है ना बच्चों, जमाई जब नींद आती रहती है तो। तो वो देखता ही रह गया। चिट्ठियों का बंडल बनाकर जल्दी जल्दी चलता बना वह, लेकिन यह लेटर बॉक्स इसे नहीं बोरियत होती एक जगह बैठे बैठे। मैं कहता हूँ चार चिट्ठी मन बहलाने के लिए पढ़ भी ली तो क्या हो गया। अर्थात बच्चों यहाँ पर लेटर बॉक्स को जब पेड़ कहता है कि मतलब तुम इस तरह से पढ़ रहे हो, पोस्ट मास्टर को पता चल गया तो क्या होगा, तो उस पर लेटर बॉक्स कहता है पता चलता है तो पता चल जाए, मेरी जगह पे आकर बैठ के देखे तब पता चले। तब वो पूछ मतलब बता भी रहा अपने आगे की बात कि कुछ दिन पहले ही लेटर बॉक्स में से चिट्ठी निकालने के लिए जब पोस्ट मास्टर आया था तो उसने मतलब मैं सो रहा था और सोने में मेरे अंदर से खूब सारी चिट्ठियाँ वो निकाल रहा था और मैं जमाई लेते हुए मतलब उसे नींद आ रही थी तो जमाई लेते हुए कहता है और चिट्ठियाँ बंडल बनाकर जल्दी जल्दी चलता बना, मतलब उस सारी चिट्ठियों को निकाला उसने, उसके बंडल बनाए और जल्दी जल्दी चलता चला जा चला गया वहाँ पे, रुका तक नहीं। तो लेकिन लेटर बॉक्स इससे नहीं बोरियत होती, यानी कि लेटर बॉक्स जो है यानी कि मैं, क्या मुझे बोरियत नहीं होती एक जगह बैठे बैठे, मेरा भी मन उठ जाता है, लेकिन मैं तो अपने स्थान से नहीं हिलता। और उसको चिट्ठी डालकर खाली बंडल बनाने में इतनी बोरियत हो गई कि वो चला गया वहाँ से। तो इसलिए बोलता है कि अगर इसी नाते अगर मैं अपना मन बहलाने के लिए दो चार चिट्ठियाँ पढ़ लेता हूँ तो उसमें क्या गलती कर रहा हूँ, कोई गलती नहीं कर रहा हूँ। ऐसे प्रतिक्रिया लेटर बॉक्स ने की है जब पेड़ ने उससे पूछा है। अब पेड़ कहता है लेकिन चिट्ठी जिसे लिखी गई हो लाल ताऊ उसे ही पढ़नी चाहिए, ये प्राइवेट होती है, प्राइवेट। अब यहाँ पर पेड़ लेटर बॉक्स को ये कह रहा है कि किसी की चिट्ठी नहीं पढ़नी चाहिए, ये बुरी बात होती है। अब उस चिट्ठी में क्या लिखा है, प्राइवेट कार्ड ये होता है बच्चों पर्सनल, मतलब खुद की कोई चीज़ जिस पर सिर्फ उस जिसके नाम पे वो चीज़ें लिखी गई हैं या वो चिट्ठी जिसके नाम पे डाली गई हैं, सिर्फ उसे ही इसे पढ़ने का अधिकार है। इसी चीज़ को यहाँ पर पेड़ उस लेटर बॉक्स को समझा रहा है। अब जिस पे लेटर बॉक्स कहता है मैं कहाँ किसी की चिट्ठी पास में रख लेता हूँ, जिसकी होती हैं उसे मिल ही जाती हैं। किसी की गुप्त बातें मैं कब बाहर निकालने निकलने देता हूँ, वह मुझ तक ही रहती हैं। इसलिए तो मुझे अपना बहुत महत्व लगता है, इसलिए तो मुझे अपना बड़ा महत्व लगता है। अर्थात यहाँ पे बच्चों लेटर बॉक्स ने पेड़ की बातों पर जवाब देते हुए कहा है कि नहीं, मैं मैं कहाँ किसी की चिट्ठियाँ पढ़ता हूँ, और सबकी जो भी गोपनीय बातें होती हैं, जो प्राइवेट बातें होती हैं, जो उनकी खुद की बातें होती हैं, वो बातें मैं कहीं से जाने थोड़ी देता हूँ। और जिसकी चिट्ठियाँ उसे आज नहीं तो कल मिल ही जाती हैं, और मुझ तक रहने पर मैं ही तो उसे गोपनीय रखता हूँ। इस महत्व को मैं समझता हूँ, और इस महत्व के लिए यहाँ पे लास्ट में देखो दिया गया है कि इसलिए तो मुझे अपना महत्व लगता है, यानी कि इसलिए मैं अपने आप को ज़रूरी समझता हूँ कि मैं लोगों की चिट्ठियों को संभाल कर रखता हूँ और उनकी कोई भी बातों को यहाँ वहाँ नहीं होने देता। जिसकी चिट्ठी है उसी के नाम से आज नहीं तो कल उनके पास पहुँची जाती है। तो मैं कहाँ किसी की गोपनीयता को छीन रहा हूँ, मैं तो किसी की गोपनीयता को नहीं छीनता। जिसकी चिट्ठी उसके पास पहुँची जाती है और वो अपनी बातों को पढ़ लेता है, और इसीलिए तो मेरा महत्व है कि मेरे पास वो सुरक्षित है। मतलब वो पढ़ रहा है तो उसके लिए वो गलत नहीं ठहरा रहा, वो ये कह रहा है कि नहीं ये सही है और देखो मैंने गोपनीयता बनाई, कितना महत्व है मेरा, ऐसा लेटर बॉक्स कह रहा है बच्चों। अब वहाँ से एक आदमी जाता है। अब आदमी के लिए मैं नहीं बता रही हूँ, आदमी के लिए फिर मैं ही हो जाती हूँ एक इंसान के रूप में ना। अब इंसान कहता है <clears throat> अब पेड़ पेड़ आता है बच्चों, पेड़ की थोड़ी देर के लिए ही यहाँ पर थोड़ी देर के लिए ही है, जैसे वो कह रहा है कि कोई आ रहा है लगता है, यानी पेड़ अब कह रहा है कि अब हमें शांत हो जाना चाहिए, कोई आ रहा है। अब यहाँ पे बच्चों पैराग्राफ थर्ड, अब तक हमने दो पैराग्राफ देखे जहाँ पर अलग-अलग स्टेज तैयार होता है। अब यहाँ पे तीसरा स्टेज तैयार होने जा रहा है। तीसरे स्टेज में देखिए क्या दिया गया है, सब चुप हो जाते हैं। पोस्टर पर बनी नाचने वाली का संतुलन फिर से बिगड़ता है। मतलब जो पोस्टर पे लड़की वहाँ चिपकी हुई है दीवार पर, वो फिर से थोड़ी बहुत हिलने डुलने लगती है। मतलब पोस्टर हवा चल रही है बच्चों, तो हवा में कोई चीज़ स्थिर तो नहीं रह सकती, वो हिले डुलेगी ज़रूरी, तो वो हिलती है। फिर पहले की तरह स्थिर और स्तब्ध हो जाती है। मतलब फिर थोड़ी देर के बाद वो एकदम रुक जाती है और एकदम उसी जगह पे खड़ी, जैसे बोलते हैं ना कि उसी जगह पर जहाँ पे वो खड़ी थी, जिस जैसे दशा में थी वो, उसको वैसे के वैसे वो रुक जाती है, फिर वो हिलती डुलती नहीं है। तेज हवा की भनभनाहट, यानी तेज हवा जब चलती तो नहीं साए साए करती है, वैसे तेज हवाएं चल रही हैं। भिखारी जैसा एक आदमी वहाँ आता है, यानी भिखारी की दशा कैसी होती है, कपड़े फटे हों, हाथ में कुछ गठरी या फिर कुछ झोले टाइप की चीज़ हो, बाल बिखरे हुए, दयनीय दशा।
तो इस प्रकार से एक भिखारी वहाँ पर आता है। उसके कंधे पर सोई हुई एक लड़की है, अर्थात उसके कंधे पर भिखारी के कंधे पर बच्चे एक बच्ची सोई हुई है। अब इस दृश्य के साथ हम तीसरे पैराग्राफ में कदम रखते हैं। अब तीसरे पैराग्राफ में आदमी है, यहाँ पे आदमी जो है वो मैं बन जाती हूँ, ठीक है। अब आदमी की, आदमी क्या कह रहा है उसे मैं आपके सामने रखती हूँ। मैं बच्चे उठाने वाला हूँ, दूसरा कोई काम करने की मेरी इच्छा नहीं होती। अभी थोड़ी देर पहले एक घर से यह लड़की उठाई है मैंने, गहरी नींद सो रही है, अब तक उठी नहीं, उठेगी भी नहीं। मैंने इसे थोड़ी बेहोशी की दवा जो दी है। अब मुझे लगी है भूख, दिन भर कुछ खाने का वक्त नहीं मिला, पेट में चूहे दौड़ रहे हैं, दौड़ते रहे हूँ। ऐसा लग तो ऐसे क्या किया जाए, इसे यहीं लेटाकर अपना जरा कुछ खाने की तलाश करें, देखें कुछ मिल जाए तो। इतनी रात गए यहाँ इस वक्त अब किसी का आना जाना मुमकिन नहीं। अब बच्चों आगे देखते हैं कि जरा भर चैन नहीं है। कौन कह रहा है ये? लेटर बॉक्स। पेट में हाथ डालकर एक पत्र निकालता है। अब इनके हाथ में देख ही रहे हो पत्र है, तो वो पत्र को अपने पेट में से, यानी कि यही तो उनका पेट ही ना है, इसमें से वो पत्र निकालते हैं। जी धीरे से जीभ को लगाकर खोलता है, यानी जीभ लगाकर चिट्ठी को साइड से जहाँ से उसको बंद किया रहता है उसको वो ओपन करता है या खोलता है। उसमें से कागज़ निकाल कर रोशनी में पढ़ने लगता है। अब उसमें से उसको ओपन, किसी की भी चिट्ठी उन्होंने निकाल ली है और निकाल कर अब उसको क्या कर रहे हैं, उसको पढ़ने जा रहे हैं। लेटर बॉक्स, ठीक है। अब लेटर बॉक्स क्या पढ़ता है वो देखते हैं। यह किसकी चिट्ठी आकर पड़ी है? हेडमास्टर। ठीक, क्या कहता है? श्रीमान श्रीयुत गोविंद राव जी, ऊ ऊ, आपका लड़का परीक्षित पढ़ाई में काफ़ी कमज़ोर है। क्लास में उसका ध्यान पढ़ाई में बिल्कुल नहीं रहता। इसकी बजाय उसे क्लास से गायब रहकर बट्टे खेलना ज़्यादा अच्छा लगता है। आप इस बार खुद आकर मुझसे मिलिए मिलिए। परीक्षित के पापा हेडमास्टर से मिल भी लेंगे तो क्या हो जाएगा। स्कूल में बच्चे पढ़े नहीं, क्लास से गायब रहकर बट्टे खेलते रहें, इसका क्या मतलब? फीस के पैसे क्या फोकट में आते हैं? सभी पापा लोग ऑफिस में इतना काम करते हैं, तब कहीं जाकर मिलते हैं पैसे। इन्हें ये बच्चे फोकट के समझे आखिर क्यों? छे!
मुझे हेडमास्टर होना चाहिए था। इस परीक्षित के होश तब मैं अच्छी तरह ठिकाने लगाता। वो पत्र रख कर दूसरा पत्र निकालता है। यानी बच्चों, यहाँ पर लेटर बॉक्स जो है, वो अपने ही पेट के अंदर से, यानी अंदर जहाँ चिट्ठी हम डालते हैं, वो उसका पेट है। तो उसमें से एक वो चिट्ठी निकालता है और उसमें पढ़ता है तो उसमें वो ये पढ़ रहा है कि किसी परीक्षित ने, यानी परीक्षक ने विद्यार्थी के पिता को चिट्ठी लिखी हुई है और उसमें उन्होंने बताया है कि बच्चा खेलता है मतलब उसका पढ़ाई में मन नहीं लगता है। वो समय समय पर नहीं बट्टे खेलना यानी कि बट्टे यानी बच्चे कंचों को बोला जाता है। जो कंचे होते हैं, कांच की गोटियाँ होती हैं तो यहाँ पर अध्यापक ये कह रहा है कि वो बट्टे खेलने चला जाता है और उसका पढ़ाई में मन नहीं लगता है। इस बार जब आप आइएगा तो आप मुझसे मिल लीजिएगा, मिलिएगा मिलिएगा। और ये सारी चीज़ें वो मतलब लेटर बॉक्स अपना पढ़ते जा रहा है और जो परीक्षक ने लिखा है वो भी वो बता रहा है कि वो स्कूल में खेलने नहीं अब आप बताओ, फोकट जो शब्द का अर्थ यहाँ पे बच्चों इस्तेमाल किया गया है, ये मुंबई भाषा है। यानी बम्बई की भाषा है, वहाँ पे फोकट का मतलब होता है कि बिना पैसे का मतलब इसमें पैसे नहीं लगते हैं बिना पैसे का ही ये काम मतलब पैसे आ रहे हैं। जैसे माँ बाप जो होते हैं, जैसे यहाँ पे पिता का उल्लेख किया गया है कि पिता ऑफ़िस में जाके इतना काम करते हैं, तब वो पैसे आते हैं। अब वो पैसे इतने मेहनत से आए तो उसका इस्तेमाल भी सही जगह पे लगना चाहिए। लेकिन यहाँ पे लेटर बॉक्स में जब वो चिट्ठी पढ़ता है तो जो परीक्षक ने लिखा है कि वो पैसे फोकट में आते हैं तो फोकट का मतलब होता है कि मतलब क्या फालतू में कहीं से मिल जाते हैं पैसे? नहीं ना, वो तो मेहनत की जाती है तभी ना पैसे मिलते हैं। तो उसी को यहाँ पे शब्द फोकट कहा गया है। और वो ये भी कह रहा है कि अगर ये बट्टे खेलेंगे तो फिर ये आगे कैसे पढ़ाई लिखाई अपनी करेंगे? अब बच्चे अगर हमारे पैसे को फोकट का समझने लगे तो फिर कैसे चलेगा? तो उन्हीं सभी बातों को कहते हुए वो कह रहा है कि ऐसे कैसे काम चलेगा? और उसमें फिर वो खींच भी रहा है कि छे, मुझे हेडमास्टर, वो कह रहा है कि मुझे हेडमास्टर होना चाहिए था। जो परीक्षक है वो अपने आप को हेडमास्टर कह मतलब बनाने की चेष्टा है कि अगर मैं रहता तो मैं कड़ाई से शासन रखता और हेडमास्टर होता तो, तो सबके होश ठिकाने लगा देता। और ये परीक्षक के होश अच्छी इस परीक्षक के होश तब मैं अच्छी तरह ठिकाने लगाता। यानी अब यहाँ हेडमास्टर कौन किसको कह रहा है बच्चों? हेडमास्टर यहाँ पर लेटर बॉक्स अपने आप को कह रहा है क्योंकि उसने ही चिट्ठी उसकी निकाल के पढ़ी है। और वो ये कहता है कि अगर मैं हेडमास्टर होता तो इस परीक्षक की अच्छे से कल ठिकाने लगाता। और ये कहते हुए फिर वो उस चिट्ठी को वो पेट में डाल देता है और दूसरी चिट्ठी निकालता है। और दूसरी चिट्ठी में निकालता है और फिर पूछता है कि देखते हैं ये किसका है। मतलब बच्चों ये हुआ कि उसके पेट के अंदर जितनी चिट्ठियाँ पड़ी हैं वो उन्हें ही निकाल निकाल के एक एक करके वो पढ़ रहा है। और पढ़ पढ़ के उस पर अपने जो अपने सुझाव हैं या अपने जो उससे समझ में आता है वो भी बातें वो यहाँ पर रखता है, अपने सुझाव भी रख रहा है। अब हम आगे देखते हैं। अब यहाँ पर लेटर बॉक्स के बाद अब ये आगे हैं। कौन आगे हैं?
हम्म खंभा। अब खंभा देखो क्या कह रहा है। क्यों लाल ताल, लाल ताऊ आज किस किस के पत्र चोरी चोरी पढ़ते रहे? यानी कि खंबे ने लेटर बॉक्स को देख लिया चिट्ठी पढ़ते हुए तो उसको लाल ताऊ, यानी कि लेटर बॉक्स बच्चों हमेशा देखो लाल कलर का होता है। और जब वो लाल है तो उसे वो क्या कह रहा है कि क्यों ताऊ आज कितने लाल कितने लोगों की चिट्ठियाँ चोरी कर करके पढ़ रहे हो? तो ये बातें खंबा लेटर बॉक्स को पूछ रहा है, ठीक है बच्चों? अब इस पर लेटर बॉक्स आश्चर्य से, चोरी चोरी? चोरी किस लिए? सभी चिट्ठियाँ मेरे ही तो कब्जे में होती हैं, अच्छी तरह रोज रोज पढ़ता हूँ। अर्थात यहाँ पर उसकी बात का जवाब देते हुए और आश्चर्य से मतलब चोरी चोरी चिट्ठियाँ मतलब वो आश्चर्य कर रहा है, अचंभित हो रहा है कि चोरी चोरी क्यों आएगी चिट्ठियाँ? ये सारी चिट्ठियाँ तो मेरे अंदर ही, मेरे कब्जे में पड़ी हैं, मेरे कब्जे में यानी मेरे अधीन है वो, मेरे पास ही रहते हैं, तो मैं जब चाहता हूँ तब उसको निकाल के पढ़ता हूँ। अब इस पे पेड़ देखो क्या कहता है बच्चों। पेड़ कह रहा है कि कब्जे में होने का मतलब यह तो नहीं लाल ताऊ कि लोगों की चिट्ठियाँ फाड़ फाड़ कर पढ़ते रहो, पोस्टमास्टर को पता चल गया तो। अर्थात यहाँ पे पेड़ ने अपनी प्रतिक्रिया दी है कि अगर मान लो कि तुम, तुम्हारे कब्जे में है, तुम्हारे पास वो सारी चिट्ठियाँ रखी गई हैं, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि तुम उन सभी चिट्ठियों को निकाल के फाड़ फाड़ के पढ़ते जाओ। और पढ़ने का मतलब ये थोड़ी है कि पोस्टमास्टर को अगर पता चल गया तो क्या करोगे? मतलब वो पोस्टमास्टर का भय यहाँ पर पेड़ उसे लेटर बॉक्स को, लेटर बॉक्स को दिखा रहा है कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तब लेटर बॉक्स कहता है, चलता है पता चलता है पता तो चल जाने दो। यानी यहाँ पर ये निर्द्वंद होके कह रहे हैं कि अगर पता चलता है तो चलने दो, कोई बात नहीं।